प्रेंस सभी को मेरा नमेश्कार आज हम डेड़ पाकॉड़ा बनाने चल रहे हैं यह हमने आलू लिया था इसको बायल करके छील लिये हैं डेड़ है भनियल है इधर हमने लिया है लहसुन मिर्चा हम खूप लिये हैं इसको प्याज नहीं डाले हैं अमचुर पाउडर है दोपने चल रहे हैं जीराउरा में यह हमने डाला है पच्पोरां थोड़ा सा अब हम इसमें लेशन मिर्चा जो गूटे हो इसको डालेंगे हाँ देखिए हमारा करते हैं लेशन मर्चा ब्राउन हो गया इसमें डाले हुए थे अर इसमें हम आलू को डालेंगे आलू को हमने अच्छे तरीके से पोड लिया था इसको हम पोड़ा सब्सक्राइब यह मंचूर पाउडर और क्यों करते हल्डी डाले हैं इसमें नमक कालेंगे जीरी कि नमक हमारा डल गया है इसको मिलाएंगे अच्छे से यह हमारा अलू जो भुजा गया इसमें उपर से धन्य डाल रहे हैं इसको हम निकालेंगे क्योंकि कराही में पकड़ने लगा है यह दिखिए लाल हो गया हो यह हमारा अच्छी तरीके से डेड में लगाने के लिए आलू मसाला तयार है और हम बेशन को फेटेंगे यह दिखिए हमारा बेशन है इसमें हमें आधा चमच वो डाल मिर्चा पाउडर है आधा चमच हमदी है इसको मिला रहे हैं और हम इसको भूल बनाएंगे यह हमारा भूल बन बहाँ है इस तरह से हमारा भूल बन के रेड़ी हो गया है यह देखिए अब इसको हम ब्रेड को बनाने चल रहे हैं आलू लिए हैं ब्रेड इसके हम आलू लगाएंगे बराबर से के बादमे को ब्रेड को हम औरल लगाएंगे इस तरह से अ कि इसको इसे लगा के रख लिय LA रहे हैह से door seven बेड में ब्रेड में यालू लगा लिए हैं इसको कर लेंगे उसकी बाद हम बेशन में डाल के खाई करेंगे इसको हम इस तरह से मारा कठ हो गया है इसको रखने के हैं मेरा आल गरम हो गया है अब हम चलने निकालने बेड़ को को अपिता दो ऑनक बेड़ से मको को घृम चृिता है ठीक तो अचते दोपने रेखिस को रखने पाई प्रासी में थी дер बबश्डिता के वडिए अपि 10 ow घं इला आ कि यह हम पलड़ दिये हैं इसको अगर आपके धर पर कोई जल्दी से मिर्मान आजाएं तो आप जट पर टेस्टी पकॉड़ा देस मिनट में तयार कर सकते हैं इस तरह है कि देखिए हमारा पकॉड़ा जो ब्राउन हो रहा है दोनों तरफ इसको ब्राउन करने गल देखिए यह बहुत ही टेस्टी बनता है घर में यह देखिए हमारा ब्रेट पकॉड़ा पन की रेड़ी है इस तरह से हमने बना लिये हैं अगर आप लोग को अच्छा लगा हो तो कमेंट जरूर करिएगा और मेरा तरीका पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सुस्क्राइब करिएगो खोड़ी दूस्तों धन्यवाद तो